नमस्कार दोस्तों, स्वागत है आप सभी का आपके अपने चैनल पर। दोस्तों आज हम आप सबके लिए लेकर आए हैं NMMS के लिए मोस्ट इम्पॉर्टेंट क्वेश्चंस। तो दोस्तों आपका जो NMMS का एग्ज़ाम होने वाला है उसमें किस प्रकार से क्वेश्चंस आने वाले हैं, तो उसके लिए आपको इस वीडियो को पूरा एंड तक देखना है, इस क्लास को पूरा एंड तक देखना है। तो दोस्तों यहाँ पर आज की इस क्लास में हम डिस्कस करने वाले हैं NMMS का जो का सेट का पेपर होता है उसमें कैसे कैसे क्वेश्चंस आते हैं, किस प्रकार के प्रश्न बनते हैं और दोस्तों उन सभी के मोस्ट इंपॉर्टेंट क्वेश्चंस के बारे में डिस्कस करने वाले हैं। तो इस क्लास को पूरा एंड तक देखना है और जिसने भी चैनल को सब्सक्राइब नहीं कर रखा है वह अभी चैनल को सब्सक्राइब कर लें, नोटिफिकेशन बेल को प्रेस कर लें, जिससे कि NMMS के regarding latest updates, most important questions सबसे पहले मिल सके। और आप Telegram Channel को ज्वाइन कर लें जिसका लिंक आपको मिल जाएगा यानी कि डिस्क्रिप्शन पार्ट में, जहां से आप इसका पीडीएफ प्राप्त कर सकते हैं। तो दोस्तों यहाँ पर हम डिस्कस करने वाले हैं बेसिकली देखिएगा पिछली क्लास में यहाँ पर हमने डिस्कस कर चुके थे NMMS का मैट का पेपर, यहाँ डिस्कस करने वाले हैं सेट का पेपर, ठीक है। जिसने लाइक नहीं किया वो लाइक ज़रूर से कर लें, ठीक है। तो यहाँ पर ये साइंस के अंदर यहाँ पर आपको यहाँ पर हिंदी वर्जन और इंग्लिश लैंग्वेज दोनों के अंदर ये पेपर जो है अवेलेबल है। तो यहाँ पर फर्स्ट क्वेश्चन आप सबके सामने डिस्कस करने वाले हैं, देखिएगा फर्स्ट क्वेश्चन है कि विद्युत धारा के तापीय प्रभाव पर आधारित सुरक्षा युक्ति को क्या कहते हैं। तो क्या कहते हैं दोस्तों, यहाँ पर क्या आंसर होगा, ठीक है ना। देखिएगा विद्युत धारा के देखो, the safety device based on heating effect of electric current is called, उसे क्या कहा जाता है दोस्तों, तो उसे क्या कहते हैं, उसे विद्युत फ्यूज कहते हैं। Option B will be the correct answer to this question. दोस्तों नेक्स्ट क्वेश्चन देखिएगा, बिना किसी माध्यम द्वारा ऊष्मा स्थानांतरण के प्रक्रम को क्या कहते हैं। बिना किसी माध्यम यानी कि the process of transfer of heat without any medium is called, दोस्तों उसे क्या कहते हैं, उसे दोस्तों कहते हैं रेडिएशन, ठीक है। जो यहाँ पर जो विकिरण होता है उसे कहते हैं, ऑप्शन नंबर सी आंसर हो जाएगा। कीटों को पकड़कर अपना आहार बनाने वाले पादप का नाम क्या है। जो कीटों को पकड़ते हैं और उसे अपना आहार बनाते हैं तो दोस्तों उसे क्या कहते हैं, जो घटपणी पादप होते हैं ना, जो पिचर पादप होते हैं ना, पिचर प्लांट, वो होते हैं, ठीक है ना, घटपणी पादप। हीमोग्लोबिन किस प्रकार की कोशिकाओं में पाया जाता है दोस्तों। हीमोग्लोबिन देखिए यहाँ पर मैं जूम कर देता हूँ आपको, ठीक है ना, जिससे आपको अच्छे से क्लियर हो सके, ठीक है। हीमोग्लोबिन किस प्रकार की कोशिकाओं में पाया जाता है, तो दोस्तों हीमोग्लोबिन जो है वो यहाँ पर यानी जो है आपके देखिएगा जो लाल रक्त कणिका है, जो आरबीसी है, उसमें पाया जाता है। ऑप्शन बी इसका करेक्ट आंसर हो जाएगा। बीजाणु उत्पन्न करने वाले पादप दोस्तों, वे पादप जो बीजाणु उत्पन्न करते हैं, तो यहाँ पर जो बीजाणु उत्पन्न करने वाले पादप कौन से हैं, तो जल्दी बताइए दोस्तों इसका आंसर भी। तो यहाँ पर देखिएगा जो डबल रोटी की जो फफूंद होती है वो यहाँ पर क्या करते हैं, बीजाणु उत्पन्न करते हैं।
दोस्तों अगर आपको NMMS का मॉडल पेपर प्राप्त करना है, आपको पीडीएफ डाउनलोड करना है, तो उसके लिए सिंपली क्या करना है, आपको गूगल ओपन करना है। गूगल ओपन करना है, ठीक है ना। गूगल पर आपको सर्च करना है NMMS model paper study Mandir. क्या सर्च करना है आपको? आपको सिंपली सर्च करना है NMMS model paper और पीछे लिखना है स्टडी मंदिर। क्या लिखना है? स्टडी मंदिर। ये सर्च करने के बाद में आपको जो फर्स्ट नंबर वाली वेबसाइट है स्टडी मंदिर की, आपको यहाँ पर इसे क्लिक कर लेना है। जैसे आप यहाँ पर क्लिक करेंगे, क्लिक करने के बाद में एक नया पेज ओपन होके आ जाएगा NMMS का। तो दोस्तों यहाँ पर स्टडी मंदिर का लिंक आ चुका है, ठीक है। यहाँ से डाउनलोड करें दो हज़ार तेईस चौबीस के पेपर। फिर नीचे स्क्रॉल करना है, स्क्रॉल डाउन करना है, ठीक है। स्क्रॉल करने के बाद में यहाँ पर आप सभी के पेपर जो है स्क्रॉल करके डाउनलोड कर पाएंगे। तो यहाँ पर डाउनलोड नाउ पर क्लिक करना है, जहाँ से आप सभी स्टेट के पेपर यहाँ से ईजिली डाउनलोड कर पाएंगे। तो दोस्तों लिंक वीडियो के डिस्क्रिप्शन में अवेलेबल है। अगला क्वेश्चन देखिएगा, जिस प्रतिबिंब को पर्दे पर ना प्राप्त किया जा सके वह कौन सा प्रतिबिंब कहलाता है? तो दोस्तों वह कहलाता है अपना आभासी प्रतिबिंब, ठीक है ना, आभासी प्रतिबिंब, ठीक है ना, यानी कि जो वर्चुअल इमेज कहलाता है। ऑप्शन ए करेक्ट आंसर हो जाएगा। वह क्षेत्र जिसे जिसमें जंतु अपने प्राकृतिक आवास में संरक्षित रहते हैं उसे क्या कहते हैं? दोस्तों एक चीज़ मैं आपको पूछ रहा हूँ कि आप कमेंट करें कि आप जो क्लास देख रहे हैं आपका मीडियम कौन सा, आपका माध्यम कौन सा है, आपका हिंदी माध्यम है, ठीक है, या फिर इंग्लिश मीडियम है, ठीक है। तो नीचे कमेंट करके ज़रूर से बताएं, ठीक है। अब आपको जो नेक्स्ट क्लास है वो इंग्लिश मीडियम में चाहिए या फिर नहीं चाहिए, वो कमेंट करके ज़रूर से पता करें। ज़रूर बताएं दोस्तों कि आपको यहाँ पर हिंदी मीडियम के प्रश्न देखने हैं, इंग्लिश मीडियम के क्वेश्चंस देखने हैं, कमेंट बिलो, ठीक है। यानी कि दोस्तों ऐसा क्षेत्र जिसमें जंतु अपने प्राकृतिक आवास में संरक्षित रहते हैं उसे क्या कहते हैं? उसे अभयारण्य कहते हैं, ठीक है ना, अभयारण्य कहते हैं। ऑप्शन ए इसका करेक्ट आंसर हो जाएगा। हम ये कैसे निश्चित कर सक करेंगे कि हमें कोई एक वस्तु दूसरी वस्तु से अधिक तेजी से गतिशील है, तो वो उससे उस ये कैसे फाइंड करेंगे भाई जो एक वस्तु है वो दूसरी वस्तु से अधिक गतिशील है, अधिक उसमें गति। तो आपको सिंपल बात है, उसकी जो स्पीड होगी, स्पीड से यहाँ पर हम मेज़र कर पाएंगे भाई कि ये हमारा भाई उसकी जो कितनी ज़्यादा गति, देखो यहाँ पर गति बोल दिया है, गति का हम स्पीड का, तो यहाँ पर स्पीड हो जाएगा। जब एक वस्तु दूसरी वस्तु पर सरकती है तो एक बल उत्पन्न होता है, दो पृष्ठों के बीच सापेक्ष गति का विरोध करता है, इस बल को क्या कहते हैं? यानी कि एक बल दूसरे बल में उत्पन्न होता है, तो यहाँ पर जो है उनकी जो सापेक्ष गति होती है, उनकी जो सापेक्ष गति है, यानी यहाँ पर जो रिलेटिव मोशन है उसके रिगार्डिंग क्वेश्चन पूछा कि यहाँ पर आ, उसका प्रतिरोध करेगा तो क्या होगा। देखो सापेक्ष गति का सिंपली मतलब देखो ये है कि मान लो ये ए से आप ये बी कार है, ठीक है, ये मान लो ये ए है, अब ये अगर दोनों एक साथ जा रही है या फिर एक यहाँ आ रही है और एक इधर जा रही है, ये वो होती है सापेक्ष, तो यहाँ पर उसका विरोध करते हैं, उस बल को क्या कहते हैं? तो दोस्तों उस बल को क्या कहते हैं? उस बल को घर्षण बल कहते हैं। ऑप्शन ए करेक्ट आंसर हो जाएगा, ठीक है। चलिए कंपन करने वाले वस्तु द्वारा सेकंड में किए गए जो कंपन थे, कंपन करने वाले वस्तु द्वारा एक सेकंड में किए गए कंपनों की संख्या को क्या कहते हैं? तो उससे कंपनों की संख्या जो आवृत्ति कहते हैं, आवृत्ति कहते हैं। और आवृत्ति को किस में मापा जाता है दोस्तों? उसे हर्ट्ज में मापा जाता है, ठीक है। तो यहाँ पर जो फ्रीक्वेंसी होगी वो उसका करेक्ट आंसर हो जाएगा। जब कांच की छड़ को रेशम के कपड़े से रगड़ते हैं तो क्या होता है? कांच की छड़ को रेशम के कपड़े से रगड़ते हैं दोस्तों, तो दोस्तों यहाँ पर जो छड़ जो है वह धनावेशित जो होगा वो किस में परिवर्तित हो जाता है, तथा जो छड़ होता है वो धनावेशित होता है, जो कपड़ा जो होता है वो यहाँ पर जो है ऋणावेशित हो जाता है। ऑप्शन बी इसका आंसर हो जाएगा। आपतन कोण परावर्तन कोण के बराबर होता है। भाई आज जो आपतन कोण होगा वो परावर्तन कोण के बराबर होता है, तो कब होता है या फिर नहीं होता है? तो वह जो है सदैव बराबर होता है, हमेशा बराबर होता है, ठीक है ना, ऑल टाइम ऑलवेज। आवेशित गुब्बारे द्वारा दूसरे आवेशित गुब्बारों को प्रतिकर्षित करता है। भाई एक आकर्षण करता है, एक प्रतिकर्षण करता है, तो वो कैसे करेगा उसके बारे में बताना, ठीक है ना। तो वो हो जाएगा दोस्तों दोनों गुब्बारों पर सजातीय आवेश के द्वारा करता है। किस कारण से स्मारकों के जो संगमरमर का संरक्षण रक्षण होता है? सॉरी सॉरी यहाँ पर क्या कहा गया, यहाँ कहा गया है संक्षारण, जो क्षय होता है, ये भाई भाई संगमरमर भी खराब होने लग जाता है, तो किस वजह से होता है? वो अम्ल वर्षा जो होती है ना, ये अम्ल वर्षा जो है बहुत अच्छा क्वेश्चन यहाँ से बनता है, हर बार ये क्वेश्चन देखने को मिलता ही मिलता है। कुछ आवेशित और प्राकृतिक रूप से फसल के साथ उगने वाले पौधे क्या कहलाते हैं? पौधे खरपतवार कहलाते हैं, ये तो सभी को पता होगा। मलेरिया परजीवी का वाहक है दोस्तों, मलेरिया रोग किस कारण से होता है? तो मलेरिया का जो वाहक है वो क्या हो जाएगा? मादा एनाफिलिस मच्छर, ऑप्शन ए। संचरणीय रोगों का मुख्य कारण क्या है? तो ये हो जाएगा अपना घरेलू मक्खी, ठीक है ना, घरेलू मक्खी इसका आंसर हो जाएगा। यानी जो द मेन कॉज ऑफ यानी दोस्तों जो कम्युनिकेबल डिसीज है उसके आंसर क्या हो जाएगा, यानी कि जो हाउस फ्लाई है वो करेक्ट आंसर हो जाएगा। पक्की हुई फसल को काटने के पश्चात बीजों को बीजों और दोनों को यहाँ पर मशीन द्वारा अलग किया जाता है। किसको करते हैं? तो दोस्तों वह हो जाएगी जो कंबाइन होती है ना उसको अलग किया जाता है। चीनी को अल्कोहल में अल्कोहल में परिवर्तित करने के प्रक्रम को प्रक्रम का क्या नाम है? तो दोस्तों किण्वन प्रक्रिया, ठीक है ना। ये किण्वन जो प्रक्रिया होती है यानी कि जो है वो फर्मेंटेशन होती है ना, उसके कारण करते हैं। चलिए दोस्तों नेक्स्ट क्वेश्चन, ऐसी औषधियाँ जो बीमारी द्वारा पैदा करने वाले सूक्ष्म जीवों को नष्ट कर देती हैं और उसकी वृद्धि रोक देती हैं, वह क्या कहलाती है? दोस्तों वह प्रतिजैविक होती है, यानी कि दोस्तों एंटीबायोटिक होती है, ठीक है। निम्नलिखित में से दोस्तों किसको पीटकर पतली चादर में परिवर्तित किया जा सकता है? दोस्तों किसको पीट कर? दोस्तों वह जो है जिंक होगा। देखो दोस्तों यहाँ पर आपके जो आपने पढ़ा होगा, जो यहाँ पर जो धातु का जो नियम होता है वह एक क्या होता है कि मान लो कोई धातु है या फिर कोई लोहा का, मान लो दोस्तों इतना छोटा सा जो है लोहा का टुकड़ा था, अब इसको धातु द्वारा यानी जो है हथौड़ा है उससे आप जोरदार पीटेंगे, इस पर वार करेंगे तो दोस्तों जो ये चादर है वो यहाँ पर क्या हो जाएगी, बड़ी चादर में परिवर्तित हो जाएगी। यानी कि छोटा सा टुकड़ा था, अब इसको हथौड़े से पीटने से ये एक बड़ा चादर यानी कि क्या बन गया, एक बड़ी चादर बन गई। तो इस धातु के इस नियम को क्या कहते हैं, ये भी आपको आपसे सवाल पूछेगा। तो इसे क्या कहते हैं, इसे आघातवर्धनीयता कहते हैं, आघातवर्धनीयता कहते हैं। इसको भी आपको ध्यान रखना है। ये कहते हैं आघातवर्धनीयता, तो ये किस में करते हैं, जिंक हो जाएगा करेक्ट आंसर। तो नेक्स्ट क्वेश्चन पूछा गया आपसे, धातु अम्लों से अभिक्रिया करके क्या बनाती है? धातु जो है अम्ल से अभिक्रिया करके क्या बनाती है दोस्तों, तो वह धात्विक और यानी कि जो है हाइड्रोजन गैस बनाती है। कौन सी गैस बनाती है, तो हाइड्रोजन गैस बनाती है, ठीक है। मृत वनस्पति के धीमे प्रक्रम द्वारा कोयले में परिवर्तित को क्या कहते हैं? तो दोस्तों कार्बनीकरण कहते हैं। ईंधन के उष्मीय मान को किस मात्रक द्वारा नियम प्रदर्शित किया जाता है, रिप्रेजेंट करना चाहिए, किसको रिप्रेजेंट करता है? तो वो करता है दोस्तों किलो जूम और किलो जूम प्रतिग्राम। कोयले के अपूर्ण दहन से मुख्यतः कौन सी विषैली गैस निकलती है? कोयला का दोस्तों एक अपूर्ण दहन है, उससे कौन सी विषैली गैस निकलती है, तो ये आपको पता होना चाहिए दोस्तों। वो कार्बन क्या निकलती है, मोनोऑक्साइड निकलती है, तो ये हमेशा करेक्ट आंसर हो जाएगा। मैग्नीशियम देखो यहाँ पर देखो टू मैग्नीशियम है प्लस ओ टू है यानी ऑक्सीजन है, इससे समीकरण को क्या सम्मिलित करता है? तो देखिए दोस्तों यहाँ पर इसके अणु निकालना होगा और अणु से जो एक जो नया प्रोडक्ट बनेगा, जो इसका जो उत्पाद बनेगा, उस उत्पाद को किस नाम से जाना जाएगा, जिसका जो प्रोडक्ट बनेगा वो क्या बनेगा। तो देखिए दोस्तों यहाँ पर टू एम जी है, तो दोस्तों टू एम जी तो एम जी रहेगी और यहाँ पर ओ है, वो यहाँ पर ओ इसके साथ कन्वर्ट हो जाएगा, तो यहाँ पर हो जाएगा two M G O. Option D will be the correct answer to this question. किस धातु की पन्नी जो होती है ना, किस धातु की पन्नी जो होती है फाइल का उपयोग बोझी पदार्थों में लपेटने में होता है। जो रैपर होता है ना दोस्तों, जो रैपर के माध्यम से क्वेश्चन पूछा है, तो वो किसका होता है, वो आयरन का होता है, कॉपर का होता है, एल्यूमिनियम का होता है या फिर कैल्शियम का होता है? तो वह दोस्तों एल्यूमिनियम का होता है, ठीक है। चलिए दोस्तों, शरीर की सबसे छोटी संरचनात्मक सॉरी रचनात्मक और कार्यात्मक इकाई कौन सी है? सभी को पता है, कोशिका होगी जो सेल है, तो सेल करेक्ट आंसर होगा। Option D will be the correct answer to this question. चलिए दोस्तों, निम्नलिखित में से कौन सा विकल्प उष्णकटिबंधीय क्षेत्र का सर्वश्रेष्ठ वर्णन करता है? तो दोस्तों वह हो जाएगा गर्म और आर्द्र करता है। निम्नलिखित में से किससे ऊन प्राप्त नहीं होती है? ऐसा कौन सा पशु है जो जिससे ऊन प्राप्त नहीं होती है? तो देखिए याक से होती है, बकरी से होती है, ऊँट से होती है, घने बालों वाला जो कुत्ता होता है उससे ऊन प्राप्त नहीं होती। मनुष्य को सींचने के लिए सॉरी खींचने आ रहे क्या कह रहा है? ये कह रहा है धनुष को खींचने के लिए धनुर्धर द्वारा लगाए गए जो यानी धनुर्धर है उससे लगाए द्वारा बल को क्या कहते हैं? धनुष है, धनुष को खींचने के लिए जो आप जो धनुर्धर होता है वह बल लगाता है ना, उस बल को क्या कहते हैं? यहाँ से क्वेश्चन काफी बार पूछते हैं दोस्तों, क्या कहते हैं? उसे पेशीय बल कहते हैं। कौन सा बल होता है वो? तो बल होता है वो पेशी बल। Option D will be the correct answer to this question. ठीक है, ध्वनि किस माध्यम में संचरण नहीं कर सकती? तो ध्वनि दोस्तों यहाँ पर संचरण किस में नहीं कर सकती? वह निर्वात में ध्वनि संचरण नहीं कर सकती। किस ग्रह को सुबह का तारा यानी भोर का तारा और शाम का तारा कहते हैं, सांझ का तारा कहते हैं? तो वह शुक्र ग्रह हो जाएगा। बुध ग्रह जो है वो क्या हो जाएगा? अपना छोटा ग्रह हो जाएगा। ठीक है, ये भी सवाल पूछा जाता है। मंगल ग्रह को दोस्तों क्या कहते हैं? इसे लाल ग्रह कहते हैं। ठीक है, ये भी आपको पता होना चाहिए, जिससे काफ़ी ज़्यादा प्रश्न एग्जाम में बने और आप उसका क्वेश्चंस का सॉल्व कर सके। निम्नलिखित में से कौन सा गैर नवीनीकरणीय है? प्लास्टिक हो जाएगा। अग्निशामक यंत्र में कौन सी जो है गैस उपयोग होती है? अग्निशामक जो होते हैं उसमें दोस्तों कौन सी होती है? वो सी ओ टू होती है, यानी क्या होती है? कार्बन डाइऑक्साइड होती है। तो ऑप्शन डी करेक्ट आंसर हो जाएगा। ठीक है, चलिए अब साइंस के क्वेश्चन हो चुके हैं कंप्लीट। यहाँ पर हम डिस्कस करते हैं सोशल साइंस के क्वेश्चंस की तरफ। चलिए अब यहाँ पर हम सोशल साइंस सामाजिक विज्ञान के क्वेश्चंस के बारे में डिस्कस करते हैं। निम्नलिखित में से कौन सी व्यापारिक कंपनी भारत नहीं आई थी? कौन सी कंपनी जो है भारत नहीं आई, इंडिया नहीं आई थी? तो पुर्तगाल आए थे, फ्रांस आए थे, डच आए थे, लेकिन जो अमेरिकन है वो इंडिया नहीं आए थे। ऑप्शन डी आंसर हो जाएगा। सन अठारह सौ तेरह का जो कौन सा एक्ट पारित किया है दोस्तों? अठारह सौ तेरह में दोस्तों एक चार्टर अधिनियम जो पेश किया था। Option A correct answer, simple question है। बाकी जो पिट्स इंडिया एक्ट जो है ना वो कब आया था? वो 1784 में आया था, सत्रह सौ चौरासी में आया था। सन अठारह सौ सत्तावन के स्वतंत्रता संग्राम में निम्नलिखित में से किसने भाग नहीं लिया था? तो देखिए दोस्तों रानी लक्ष्मी ने लिया था, तांत्या टोपे ने तो लिया था, बहादुर शाह जफर जो हो जाएंगे दिलीप सिंह ने ले लिया था। Option D answer correct answer हो जाएगा। ठीक है, option D will be the correct answer to this question. Okay, और ये प्रश्न आया हुआ प्रश्न है। तो दोस्तों ये जो पेपर है ना, आप ऐसा ना सोचना कि पूरा रियल पेपर है। दोस्तों हम सॉल्व क्या कर रहे हैं, मॉडल पेपर सॉल्व कर रहे हैं, ठीक है ना। हम यहाँ पर जो है मॉडल पेपर सॉल्व कर रहे हैं। एक ये अपना प्रीवियस ईयर का पेपर है, ऐसा आप मत सोचना ये पूरा रियल पेपर है। ठीक है दोस्तों, ये जो है वह रियल पेपर नहीं है, ये क्या है, एक मॉडल पेपर मान सकते हैं, एक प्रीवियस ईयर का क्वेश्चन पेपर है। ठीक है, आप ऐसा मत सोचना ये पूरा रियल पेपर है और यही हमारे एग्जाम में आएगा। दोस्तों ये यानी पिछले साल का पेपर है, एक प्रीवियस ईयर का पेपर है और पेपर आपका हमेशा लगभग वैसा ही आता है, ठीक है, प्रीवियस ईयर के पैटर्न के जैसे ही आता है, लेकिन पूरा पेपर सेम आए उसकी कोई गारंटी नहीं है। यहाँ पर हम डिस्कस कर रहे हैं दोस्तों, क्या डिस्कस कर रहे हैं हम? महत्वपूर्ण प्रश्नों पर डिस्कस कर रहे हैं। ऐसा आप मत सोचना कि ये पूरा रियल पेपर है, ठीक है, रियल पेपर नहीं है दोस्तों, ठीक है, मैं फिर से बता रहा हूँ, ठीक है, ये आपका एक मॉडल पेपर है, ठीक है। चलिए अगला प्रश्न देखिएगा, वंदे मातरम गीत की रचना किसके द्वारा की गई दोस्तों? वंदे मातरम गीत दोस्तों किसने लिखा? बंकिम चंद्र चटर्जी द्वारा लिखा गया था, यानी उसका पूरा नाम क्या है? बंकिम चंद्र यानी चट्टोपाध्याय, इसका करेक्ट आंसर हो जाएगा Bankim Chandra Chattopadhyay. Option C will be the correct answer to this question. Rabindranath Tagore यानी रविंद्रनाथ ठाकुर, ये अलग अलग लिए गए, स्वामी विवेकानंद है, ये इन्होंने देखो दयानंद सरस्वती ने दोस्तों किसकी स्थापना की थी, ठीक है, वो आर्य समाज की स्थापना की थी दयानंद सरस्वती, ठीक है ना, ये भी सवाल आपसे पूछा जाता है। 1908 में बाल गंगाधर तिलक तिलक को गिरफ्तार करके उसे कहाँ निष्कासित किया गया था? तो दोस्तों श्रीलंका में या फिर बर्मा में, चीन में या फिर जापान में। दोस्तों यहाँ पर जो है बर्मा में, ठीक है ना, ऑप्शन सी करेक्ट आंसर है। जर्मनी में 1907 में भारतीय ध्वज किसने फहराया? ये भीकाजी कामा द्वारा फहराया गया। कहाँ पर? जर्मनी के स्टुटगार्ट जैसा नाम था, शहर था वहाँ पर। चलिए, जलियांवाला बाग हत्याकांड के समय पंजाब का लेफ्टिनेंट जनरल गवर्नर कौन था? जलियांवाला बाग हत्याकांड कब हुआ था? ये अपना तेरह अप्रैल, ठीक है, तेरह अप्रैल 1919 को हुआ था। ये भी सवाल पूछा जाएगा। ये दोस्तों इस हत्याकांड के समय यहाँ पर पंजाब का लेफ्टिनेंट गवर्नर कौन था? तो दोस्तों कौन था दोस्तों? तो ये हो जाएगा अपना यानी कि डायर हो जाएगा, जनरल डायर, जनरल डायर या O Dyer, option D will be the correct answer. निमल इंग्लैंड में कानून बनाकर भारतीय कपड़े के आयात पर रोक कब लगाई थी? तो दोस्तों ये लगाई थी 1700 ईस्वी में, ऑप्शन ए इसका करेक्ट आंसर हो जाएगा। अगला question, Mohammad Anglo sorry Mohammedan Anglo Oriental College की स्थापना किसके द्वारा की गई थी? तो दोस्तों कब की गई थी ये, किसके द्वारा की गई थी? सर सैयद अहमद खान ने की थी। कब की दोस्तों? I think अठारह सौ पिचहत्तर में की थी, तो ऑप्शन डी आंसर हो जाएगा। अगला प्रश्न देखिएगा, राजा राम मोहन राय द्वारा किस भाषा में समाचार पत्र का प्रकाशित किया दोस्तों? उन्होंने कौन सा देखो राजा राम मोहन राय ने कौन सा किया था? एक जो है संवाद कौमुदी, ठीक है ना, याद रखना दोस्तों, संवाद कौमुदी इन्होंने क्या किया था, ठीक है ना, इन्होंने जो है वह एक समाचार यानी जो पत्र था संवाद कौमुदी किस भाषा में किया था? तो कौन सी लैंग्वेज में किया? बंगला लैंग्वेज में किया था, ठीक है ना। स्वराज मेरा जन्मसिद्ध अधिकार है और मैं इसे लेकर रहूंगा, ये किसने कहा दोस्तों? काफ़ी फेमस है दोस्तों, ये हो जाएंगे लोकमान्य बाल गंगाधर तिलक, ऑप्शन सी इसका करेक्ट आंसर हो जाएगा।
चंद्रशेखर आजाद का जन्म मध्य प्रदेश के किस जिले में हुआ? यहाँ पर दोस्तों ये चंद्रशेखर आज़ाद का जन्म मध्य प्रदेश के किस जिले में हुआ था? तो दोस्तों इनका यानी कि दोस्तों अलीराजपुर में हुआ था। दोस्तों मैं फिर बता रहा हूँ, ये पिछले साल का पेपर है, ऐसा मत सोचना कि मैं एग्ज़ाम देने जाऊँगा तो मेरे सेम पेपर आएगा, नहीं। ये पेपर इनमें से कुछ प्रश्न एग्जाम में आ सकते हैं, पूरा पेपर सेम आने की कोई गारंटी नहीं है। हम डिस्कस कर रहे हैं प्रीवियस ईयर का क्वेश्चन पेपर। वायुमंडल के किस भाग में मौसमी परिवर्तन होते हैं? तो दोस्तों क्षोभ मंडल में मौसमी परिवर्तन होते हैं, ये आपको अच्छे से एनालाइज करके ध्यान रखना है। चलिए दोस्तों, और हम जो रहते हैं ना, हम किस मंडल में रहते हैं? क्षोभ मंडल में। उत्तरी भारत में गर्मियों में चलने वाली गर्म हवा क्या कहलाती है? गर्म हवा दोस्तों क्या कहलाती है? लू कहलाती है दोस्तों, ठीक है। चलिए, पश्चिमोत्तर भारत में चक्रवातीय वर्षा किस ऋतु में होती है? तो दोस्तों ये होती है शीत ऋतु में होती है। चलिए, दीर्घ ज्वर आता है किससे, कब आता है दोस्तों? ये आता है पूर्णिमा को, ठीक है। ग्रांटक रोड दोस्तों किसके द्वारा बनाई गई? शेरशाह सूरी। ये किस देश में है? तो ये भारत में है दोस्तों, सिंपल है। किस प्रक्रिया द्वारा चट्टानों के टूटे पदार्थ अपने मूल स्थान पर संग्रहित होते हैं? तो दोस्तों ये हो जाएगा अपने अपक्षय होता है, उसका जो यहाँ पर वेदरिंग होता है। किस फसल के लिए प्रेरी के मैदानों को संसार की रोटी की डालियाँ कहते हैं? जल्दी बताना दोस्तों, ये हो जाएगा गेहूं, ठीक है ना, गेहूं से। दक्षिण को अमेरिका में पाई जाने वाली सबसे हल्की लकड़ी का नाम क्या है? दक्षिण अमेरिका में दोस्तों सबसे हल्की जो लकड़ी है वह कौन सी पाई जाती है? दोस्तों हो जाएगी वालसा, ठीक है। यहाँ पर बाल जेरोपाई सॉरी बाल पैराइजो बंदरगाह है, कहाँ पर है? तो अलग अलग बंदरगाह पूछे जा सकते हैं। तो वर्ल्ड का इतिहास तो यहाँ पर चिल्ली में हो जाएगा। Is that clear? चलिए, ऑस्ट्रेलिया महाद्वीप के बीचों बीच से गुजरने वाली मुख्य अक्षांशीय रेखा कौन सी हो जाएगी? तो वह दोस्तों मकर रेखा गुजरती है, ठीक है। कर्क रेखा जो है भारत के आठ राज्यों से होकर गुजरती है। एल्यूमिनियम किस धातु से बनाया जाता है? एल्यूमिनियम दोस्तों किस धातु से बनाते हैं दोस्तों? ये बनाते हैं बॉक्साइट से बनता है, ठीक है ना। चलिए, किन धाराओं के मिलने से न्यू फाउंडलैंड के निकट घना कोहरा छा जाता है? तो दोस्तों ये हो जाएगा जो गल्फ स्ट्रीम है और लैब्राडोर जो है जल धारा है, ऑप्शन सी करेक्ट आंसर है। संविधान में कितनी भाषाओं को अधिसूचित किया गया है दोस्तों? यानी कि जो यहाँ पर जो है संविधान दोस्तों कितनी भाषा? बाईस भाषा, ठीक है ना। और कौन सी अनुसूची के तहत दोस्तों? जो आठवीं अनुसूची में संविधान के जो है कितनी भाषाओं को यानी कि बारे में बताया गया तो ये हो जाएगी अपनी बाईस भाषाएं। अब वर्तमान में कितनी भाषा दोस्तों, वर, सॉरी वर्तमान जो है बारह अनुसूचियां हैं। निशस्त्रीकरण क्यों आवश्यक है?
क्योंकि दोस्तों विश्व में शांति की स्थापना के लिए आवश्यक है, तो ऑप्शन ए भी इसका करेक्ट आंसर होगा, ठीक है, फॉर द वर्ल्ड पीस के लिए इसेंशियल है। लोकतंत्र जनता का, जनता के लिए और जनता द्वारा शासन है, ये किसने कहा था? ये अब्राहम लिंकन ने कहा था क्या? तो बिल्कुल ऑप्शन ए के करेक्ट आंसर हो जाएगा। मौलिक अधिकारों में शामिल किया गया दोस्तों, मौलिक अधिकार क्या है? मौलिक अधिकार वर्तमान में कितने अधिकार है? छह अधिकार है। पहले सात थे, एक हटा दिया, संपत्ति का अधिकार। अब मौलिक अधिकार कितने हैं? इसमें क्या है कि छः से चौदह साल के जो बच्चे हैं उनको निःशुल्क शिक्षा का अधिकार दिया गया है। तो ऑप्शन सी आंसर करेक्ट होगा। तारापुर परमाणु संयंत्र किस राज्य में है? In which state Tarapur atomic plant is situated? तो कहाँ पर है तारापुर? तो तारापुर जो है वो अपने महाराष्ट्र में स्थित है, ठीक है, करेक्ट आंसर हो जाएगा। संयुक्त राष्ट्र संघ की स्थापना कब की दोस्तों? ये की थी 1945 में, लेकिन 1945 ऑप्शन दोनों में है, ये तो ऑप्शन होंगे नहीं, कट जाएंगे। तो ये कब की थी, ठीक है ना, ये पूरी डेट बतानी रहेगी। तो दोस्तों ये की थी 28 अक्टूबर, ट्वेंटी एट्थ ऑफ अक्टूबर, यानी 28 अक्टूबर 1945 को की गई थी। तो ऑप्शन ए इसका करेक्ट आंसर हो जाएगा। लोकसभा के कुल अध्यक्ष सदस्यों की संख्या कितनी है? लोकसभा के कुल सदस्य कितने दोस्तों? I think option number C answer हो जाएगा 545। विधानसभा का कार्यकाल कितना होता है दोस्तों? विधानसभा का जो कार्यकाल है वो छः साल का होता है, और जो लोकसभा का जो कार्यकाल होता है दोस्तों, लोकसभा का, ठीक है, वो कितने साल का होता है? वो पाँच वर्ष का होता है, फाइव वर्ष का। विधानसभा का, सॉरी यहाँ विधानसभा, ठीक है ना, ये क्या है, विधानसभा है, तो यहाँ पर एक सेकेंड, विधानसभा कितना होगा? पाँच साल होगा, ठीक है ना। यहाँ पर अगर सवाल होता है राज्यसभा, ठीक है ना, सॉरी दोस्तों बोलने मिस्टेक कर दी, राज्यसभा का जो होता है ना वो होता है छः साल का, ठीक है, नोट डाउन कर लेना अच्छे से, एनालाइज करके आप देख लेना रहेगा कि भाई जो विधानसभा है उसका कार्यकाल कितना होता है। तो यहाँ पर प्रश्न पूछा है कि विधानसभा का, तो विधानसभा का कार्यकाल कितना होता है? विधानसभा का पाँच साल होता है, लोकसभा का भी पाँच साल होता है, लेकिन जो राज्यसभा है, राज्यसभा का कितना होता है? छः साल होता है, ठीक है ना, ये आपको ध्यान रखना। उच्चतम न्यायालय के न्यायाधीशों की नियुक्ति आयु सीमा है, यानी कि जो न्यूनतम आयु है उनकी जो मुक्ति की आयु पूछा, यानी कि जो है सुप्रीम कोर्ट द जज और रिमेन्स ऑफिस टिल the age of कितने साल तक रह सकते हैं, तो यहाँ पर आपको पूछा गया प्रश्न है, तो वो हो जाएगा पैंसठ साल तक होना चाहिए, ठीक है। राष्ट्रीय मानवाधिकार आयोग का गठन किस वर्ष में हुआ था? ये दोस्तों उन्नीस सौ तिरानवे में हुआ था, ठीक है, तो ये आपको ध्यान रखना है। और यहाँ पर जो है ये जो दिवस मनाते हैं, इनका दिवस कब मनाते हैं दोस्तों ये भी पता होना चाहिए, दिवस माना जाता है दस दिसंबर को, ठीक है।
सवाल पूछेगा कि राष्ट्रीय मानव अधिकार आयोग का दिवस जो है वो कब मनाते हैं? 10 दिसंबर को मनाते हैं। इसमें दोस्तों कितने सदस्य होते हैं ये भी पता होना चाहिए। तो इसमें जो है सात क्या होते हैं? सदस्य होते हैं, सात इसमें सदस्य है। इसका मुख्यालय कहाँ पर है? तो मुख्यालय ध्यान रखना है दोस्तों नई दिल्ली में, ठीक है। तो नई दिल्ली में इसका क्या है? मुख्यालय है, ठीक है। मध्य प्रदेश में मानव संग्रहालय स्थित है, तो ये क्या हो जाएगा दोस्तों? इसका जो आंसर है वह हो जाएगा ऑप्शन सी भोपाल में, ठीक है। अब जो मैथ्स के क्वेश्चंस देखिएगा यहाँ पर, अगला क्वेश्चन ये अब देखिए यहाँ पर आपके सामने रह गए मैथमेटिक्स के क्वेश्चंस। तो मैथ्स के क्वेश्चन दोस्तों नेक्स्ट क्लास में करेंगे, ठीक है। इस वीडियो में डिस्कस कर लिए यहाँ पे साइंस के क्वेश्चंस और साथ ही में एसएसटी के क्वेश्चंस, ठीक है। तो कुल मिलाकर हमने 70 क्वेश्चंस डिस्कस किए हैं। तो बच्चे जो 20 क्वेश्चंस है अपने मैथ्स के वो डिस्कस करने वाले हैं नेक्स्ट क्वेश्चन में, नेक्स्ट क्लास में, ठीक है। तो इसके लिए इस क्लास को शेयर कर लें कि ये जो क्लास है वो काफ़ी लंबी बन चुकी है, ठीक है। तो चैनल को क्या कर लेना, सब्सक्राइब कर लेना, नोटिफिकेशन बेल को प्रेस कर लेना है, जिससे कि यहाँ पर आपको इसके रिगार्डिंग आपके NMMS में जो भी प्रश्न आते हैं उन सभी का सॉल्यूशन हम कर सकें। तो उम्मीद करता हूँ आपको ये क्लास अच्छी लगी हो तो वीडियो को लाइक करें और चैनल को अगर आपने सब्सक्राइब नहीं किया है तो दोस्तों चैनल को भी सब्सक्राइब कर लीजिएगा, नोटिफिकेशन बेल को प्रेस कर लीजिएगा, जिससे कि आपको NMMS exam के रिगार्डिंग ऐसे ही क्वेश्चंस, इंपॉर्टेंट क्वेश्चंस मिल सके, ठीक है। और जिसने लाइक नहीं किया वो लाइक करें, जिससे कि आपको NMMS के सभी के सॉल्यूशन मिल सके। और कमेंट करना कि आपको हिंदी और इंग्लिश दोनों मीडियम के चाहिए या फिर हिंदी के चाहिए या फिर इंग्लिश के चाहिए, ठीक है। कमेंट करना है जिससे कि हमें पता चल सके। तो और Telegram Channel को भी आप ज्वाइन कर लें, लिंक मिल जाएगा वीडियो के डिस्क्रिप्शन पार्ट में। तो दोस्तों इस क्लास में बस इतना ही, फिर मिलेंगे सभी से नेक्स्ट क्लास में। तब तक के लिए जय हिंद और वंदे मातरम।